अब कोई कोई लॉजिकल बात हुई कि किसी के ऊपर सेब गिरा, उसके दिमाग में सारी कैलकुलेशन हो गई। मैं अपने ऊपर पत्थर डाली थी, अगर सारी कैलकुलेशन ऐसे हो जाती तो दिमाग में
वैसे न्यूटन के साथ तो ये नहीं हुआ, लेकिन इस बात की संभावना है कि आपके सर पर पत्थर पड़ने से आप जीनियस बन सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं नेशनल ज्योग्राफिक की इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट्री में।
ऐसा कुछ नहीं होता है।
और ये है वो आर्टिकल जिसमें एक्चुअल में भारत के 5000 साल के साइंस कंट्रीब्यूशन को डिस्कस किया गया है।
किसी न्यूटन नाम के एक व्यक्ति ने कह दिया कि ग्रेविटेशनल लॉ ये है, उस आपने प्रयास भी नहीं करा ये जानने के कि 1200 वर्ष पहले ही हमारे भास्कर आचार्य जी इस बारे में बता चुके हैं।
जो मैम कह रहे हैं कि जो बात 1200 साल पहले भास्कर ने कही, वो सेम बात 2500 साल पहले एरिस्टोटल बोल चुके हैं। और एरिस्टोटल और भास्कर दोनों ही गलत हैं, क्योंकि दोनों ने मोस्ट इंट्यूटिव बात बोली, क्योंकि सबको नजर आ रहा है कि चीजें अगर छोड़ी जाएं तो नीचे गिर जाती हैं। न्यूटन फेमस है क्योंकि दुनिया ने कहा कि धरती सबको अपनी तरफ खींच रही है। न्यूटन ने कहा भैया धरती तो खींच ही रही है, ये गेंद भी धरती को अपनी तरफ खींच रही है, और उसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन दिया। और फनी बात, न्यूटन से भी ज्यादा अच्छी एक्सप्लेनेशन ग्रेविटी की आइंस्टाइन ने दी हुई है। वैसे एक मिनट में क्या ही डिस्कस हो जाएगा, तो, तो इससे आप मुझे एज अ क्रिएटर सपोर्ट भी कर पाएंगे और साइंस की लंबी बातें भी सुन पाएंगे। अच्छा एक बात बताओ, एक ना ऐसे गोली है मेरे पास, है ऐसे चलेगी ये गोली, यहाँ से ऐसे चलेगी, ये गोली गई, ये गोली आई, ऐसे इसमें चलेगी, धूम ऐसे निकल जाएगी। और मेरे पास मतलब लिटरली गोली चलाऊंगा मैं, और एक मैंने बस गोली को लिटरली ऐसे पकड़ रखा है और ये ऐसे बस छोड़ दूंगा, मतलब कुछ नहीं करूंगा, बस छोड़ दूंगा। अब तुमसे एक सवाल है कि मैं गोली जब चलाई और मैंने उसी ही एग्जैक्ट माइक्रो सेकंड पर ये पर्टिकुलर भी छोड़ दी, बस हाथ से ऐसे छोड़ दिया इसको, तो जो गोली है वो पहले गिरेगी या फिर ये जो है ये पहले गिरेगा? तो लोग बोलेंगे कि भैया क्योंकि गोली ऐसे करके सीधा चल रही है और उसको तो खाली नीचे इस तरीके से जाना है, तो गोली ये जो यहाँ से यहाँ तक जो है वो प्यार से जल्दी गिर जानी चाहिए। लेकिन दोनों एग्जैक्ट सेम टाइम पर गिरेंगी, ये अनइंट्यूटिव थिंकिंग के अंदर में आता है। ये वाला जो स्टेटमेंट, ये वाला जो एक्सपेरिमेंट हमने थ्योरेटिकल एक्सपेरिमेंट जो करके देखा, उसमें इंट्यूटिव बात थी कि यार जो चीज़ ये गोली लंबा जाएगी तो ये बाद में गिरनी चाहिए ना, ये तुरंत से ऐसे कैसे गिर जा रही है, मतलब कि दोनों सेम टाइम पर जो है वो कैसे गिर जा रहे हैं। मतलब लोगों को तो ये भी अनइंट्यूटिव लगता है कि ये, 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 ये इतनी भारी बॉटल और ये पेन को मैं अगर बरा छोड़ूं तो पहले कौन गिरेगा, तो वो लोग बोलते हैं कि भारी वाला पहले गिरेगा, और लेकिन दोनों एग्जैक्ट सेम टाइम पर गिरेंगे। ये नॉन इंट्यूटिव थिंकिंग है, क्योंकि जो बात हो रही है पूरी की पूरी ग्रेविटेशनल लॉ और इस सब की, तो जितने भी लोग पहले हुए उन लोगों ने इंट्यूटिव बातें की। उन्होंने कहा कि भैया ये जो भारी वाली चीज़ है ना ये पहले गिर जाएगी, और कई सारे एक्सपेरिमेंट करके भी देखे गए, भैया फैदर को गिराया गया तो पता चला कि फैदर धीरे गिर रहा है, चीज़ें भारी वाली पहले गिर जा रही हैं। लेकिन अगर आप याद करें कि जब ये सेम एक्सपेरिमेंट हथौड़ा और फैदर वाला चांद पर भी जो है वो करके देखा गया था, या वैक्यूम के अंदर में भी ये काम जो है यूनिवर्सिटीज़ में और अच्छे स्कूलों में वैक्यूम में भी ये काम करके दिखाया जाता है, तो दोनों एग्जैक्ट, क्योंकि किसी चीज़ का गिरना उसके वज़न पर डिपेंड ही नहीं करता एक तरीके से, तो वो दोनों बिल्कुल सेम टाइम पर गिरेंगे। उसी तरीके से जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, मतलब कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल वाले दोनों एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हैं, तो वो जो वर्टिकल जो गोली ऐसे चली है वो वर्टिकल पाथ उतने ही समय में जो है वो तय कर लेगी। ये बात सुनने में, मतलब ये लफाजी के अंदर में ध्यान न दीजिए, बस ये बात आपको पता चल गई अच्छा अच्छा कि गोली मैं ऐसे चलाऊं और यहाँ से बिल्कुल बस गोली को ऐसे छोड़ दूं तो ये दोनों जो है वो सेम टाइम पर ज़मीन पे आकर के गिरेंगी। ये जो ये और इससे बिल्कुल नॉन इंट्यूटिव हो करके एरिस्टोटल, आर्यभट्ट, और ऐसा नहीं कि ये लोग तो केवल उसमें आ गए ना, किताबों के अंदर में इनका जिक्र हो गया, सोचने वाले थिंकर तो पूरी दुनिया, दुनिया के अंदर में है। तो एक प्रॉब्लम ये भी है मुझे कि लोगों को लगता है कि केवल और केवल ये जो भारत जो महाद्वीप है वहीं पर बस साइंटिस्ट है। भाई अगर ऊपर वाले ने बनाई है तो धरती बनाई है ना, है? मान लेते हैं अगर ऊपर वाले ने बनाई तो धरती बनाई है, अगर धरती बनाई है तो सब जगह थिंकर मिलेंगे, सब जगह सोचने वाले व्यक्ति मिलेंगे, यहीं पर क्यों? तो ये बात एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है, जो सब जगह <laughs> मिलेगा वो यहाँ पर भी उस तरीके से थिंकर मिलेंगे जो कि हुए थे, जो किताबों में आए होंगे, कुछ नहीं आए होंगे, जो कि जैसा कि सब जगह हुआ है। खैर, इस बात को दरकिनार करते हुए, लोगों को ये जो चांद आसमान में लटका हुआ नजर आता है ना, ये है इंट्यूटिव थिंकिंग। लेकिन नॉन इंट्यूटिव थिंकिंग क्या है कि ये जो चांद है ये कॉन्स्टेंटली धरती पे गिर रहा है, ये नॉन इंट्यूटिव है, और वो गिर रहा है और बस धरती उसके नीचे से जरा सा निकल जाती है। जितनी तेजी से वो धरती के ऊपर गिर रहा है उतनी ही तेजी से धरती जो है आगे बढ़ जाती है, और वो बेचारा गिर ही नहीं पा रहा है धरती पर, और वो बस उसके चारों तरफ ऐसे घूम घूमे चले जा रहा है, घूमे चले जा रहा है। और यही है जो इस तरीके से सैटेलाइट्स वगैरह जब हम लॉन्च करते हैं तो वो यही आइडिया है कि किस तरीके से कि आपने मान लीजिए कि यहाँ से ये अर्थ है, गोली चलाई यहाँ गिर गया, और गोली चलाई यहाँ गिर गया, और गोली चलाई यहाँ गिर, तो ये जो यहाँ गिर करके जब ये इस पर गिरने की कोशिश कर रहा है, बस जितनी देर में इस पर गिरने की कोशिश कर रहा है धरती भी उतनी देर में कर्व हो जा रही है, और ये जितनी स्पीड पे होता है उसको हम एस्केप वेलोसिटी बोल देते हैं। ये सारे के सारे एग्जाम्पल जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ साइंस सिखाने के लिए नहीं, बस ये बात बताने के लिए कि किस तरीके से एक नॉन इंट्यूटिव थिंकिंग वाला जो आइडिया है वो किस तरीके से रियल साइंस को सामने लेकर के आ सकता है। जो न्यूटन है उन्होंने यही बोल, मतलब कि बोला कि भाई दुनिया बोल रही थी ना कि अर्थ है तो अर्थ पे जो भी चीज़ छोड़ते हैं हम अर्थ की तरफ जाती है। तो एरिस्टोटल हों चाहे हमारे ये वाले भाई न्यूटन ये बाकी लोग हों, तो ये वो सब यही बोल रहे थे कि भाई चीज़ें जो हैं वो उनकी जो नॉर्मल स्टेट है वो रुकने की होती है, उनकी नॉर्मल स्टेट जो होती है वो रुकने की होती है।
लेकिन के रुकी हुई चीज़ भी रुक जाएगी और चली हुई चीज़ भी थोड़ी देर बाद रुक जाएगी, क्योंकि सब लोग रुकना चाहते हैं। ये इंट्यूटिव आइडिया है, क्योंकि सब लोग देखते हैं कि मैंने बॉल फेंकी और वो चलते चलते रुक गई, तो लोग बोलेंगे कि भाई अच्छा ये तो हर चीज़ जो है वो रुकना चाहती है। नॉन इंट्यूटिव क्या है, जो कि अलग अलग लोगों ने दिया कि किस तरीके से गैलीलियो और न्यूटन वाला जो आइडिया है कि भैया जो चीज़ चलती रहेगी वो चलती ही रहेगी अनलेस एंड अनटिल उसके ऊपर कोई फोर्स एक्ट हो, और जो रुकी हुई है वो चीज़ रुकी रहेगी, और वहीं से वो इनर्शिया वाला जो आइडिया है वो निकला। और वो बात जिस पर बहस की ही नहीं जा सकती, और वो है मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, कि न तो केवल ये बताना कि इंट्यूटिव थिंकिंग में कि सेब जो है धरती की तरफ गिर रहा है, ये इंट्यूटिव हो गया, बताना कि ये जो धरती है ये भी सेब की तरफ गिर रही है, ये नॉन इंट्यूटिव है जो उन्होंने बताया। न तो केवल ये बताया, ये भी बताया कि ये जो, ये जो फोर्स है, जिस फोर्स से ये, ये काम हो रहा है, वो इन दोनों के मास को अगर आप गुणा कर दें, उसके ऊपर जितना उनके दोनों का मास बढ़ेगा उतना ज़्यादा ये फोर्स भी बढ़ेगा, और जितना ज़्यादा इनके बीच की दूरी घटेगी मतलब कि उतना ही फोर्स भी घटेगा। मतलब कि न तो केवल ये बताया कि फोर्स घटेगा, ये भी बताया कि पावर टू से जो है वो घटेगी फोर्स। तो ये जो जब एक्सप्रेशन निकल करके आया कि आपका कि, और उसके अंदर में कांस्टेंट लगाना, ये जो इसके अंदर में बांधा है ना, ये है कारीगरी वाली बात। लेकिन क्योंकि ये, ये, ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन और ये सारी चीज़ें डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होना, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होना और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल ऑफ स्क्वायर होना, ये सारी चीज़ें आम ज़िंदगी की बोलचाल की वोकैबुलरी ही नहीं है, जो कि मेरा काम भी है कि किस, किसी तरीके से वो जो दुनिया है साइंस वाली जिसके अंदर में इक्वेशंस और ये सब चलती हैं, उसको लेकर उठा, उठा करके लेकर के इस तरीके से दुनिया के सामने पेश करना कि उनका न भी हो अगर साइंस का बैकग्राउंड, तो उनको थोड़ा सा इस बात का आइडिया लगे कि आखिर ये चीज़ काम किस तरीके से करती है। और वहीं पर science communication, scientist, science communication में कम्युनिकेशन वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है। साइंस तो बहुत लोग जो, जो कर रहे हैं वो साइंटिस्ट हैं, मैं साइंटिस्ट नहीं हूँ, मैं साइंस कम्युनिकेटर हूँ। दिमाग पर चोट लगने से rarest of the rare cases के अंदर में कुछ एबिलिटीज़ आ भी सकती हैं। आप कुछ बढ़िया गाना कॉम्पोज कर सकते हैं, आप पेंटिंग्स बेहतरीन कर सकते हैं, आप कैलकुलेशंस बेहतरीन कर सकते हैं, लेकिन of course rarest of the rare cases के अंदर में अगर आपने ये बात नहीं सुनी है तो रामानुजन जो भारत के बिगेस्ट मैथमेटिशियन थे, मतलब उनके में तो ये भी नहीं बोला जा सकता कि टॉप में, ये भी हैं ही, यही हैं सबसे बड़े। तो जो बिगेस्ट मैथमेटिशियन थे रामानुजन, तो उन्हों उनको वो अपनी जो, जो भी उनकी सीरीज़ आती थी और जो भी वो चीज़ निकालते थे मैथमेटिक्स वर्ल्ड के अंदर में, और जब लोगों को दिखाया जाता था तो वो एक तरीके से प्रूव्ड थिंग वो निकाल करके देते थे। लेकिन जो अगर आपने मूवी देखी हो जिसमें देव पटेल वाली जो मूवी थी, उसके अंदर में जो हार्डी और देव पटेल मतलब कि रामानुजन की जो जुगलबंदी है वो इसी चीज़ को लेकर के कि यार इसको ठीक है, ये जो तुमने फाइनल प्रोडक्ट निकाला है ये बिल्कुल है, काम कर रहा है, लेकिन हमें पब्लिश करने के लिए इसकी रीजनिंग चाहिए होगी, वो लिख करके दो। और एक जो वजह, जो एक स्टेटमेंट वो बोला करते थे वो था कि ये मुझे देवी देती हैं, मतलब कि देवी से मुझे ये पर्टिकुलर चीज़ प्राप्त होती है। और फिर वो बाद में बैठ कर के इस बात की रीजनिंग करा करते थे। इस बात से मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, इस बात से ये समझाना चाह रहा हूँ कि it is very much possible कि भाई आप जो हैं को न पता चले कि आप जो काम कर रहे हैं वो उसका ओरिजिन ऑफ सोर्स क्या है। हम चीज़ों में अक्सर रेट्रोस्पेक्टिव रीजनिंग दे देते हैं कि भैया ये तो इस वजह से हो रहा था, लेकिन <laughs> ज़्यादातर चीज़ों में पता नहीं चलता है क्योंकि it is what it is. अगर मेरी बातें सुनने में मज़ा आ रहा है तो फिर आप आ, हमारे चैनल को सपोर्ट भी कर सकते हैं, और अगर आप सपोर्ट करेंगे तो ढाई सौ रुपये के अंदर में आपको पैंतीस घंटे का लाइव, मतलब लम, साइंस की लंबी बातें जो हैं वो आ, सुनने को मिलेंगी। bioshala की ऐप जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। एडवांस में शुक्रिया। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye.